टैक्स से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे कि इस कारोबारी सप्ताह कृषि फसलों में क्या रुझान देखने मिल सकता है। शुरुआत करेंगे कैस्टर सीड से। हमने देखा है कि कैस्टर सीड ऊपरी दायरे में ट्रेड कर रहा है, 6450 के करीब नियर मंथ का जो क्लोजिंग आई है। और इसके पहले हमने देखा था कि 6200, 6150 के नज़दीक के लेवल से प्राइजेस उभरते हुए देखी थी। फ़िलहाल एक पॉजिटिव बायस के साथ एक हमें ट्रेड होता हुआ दिख रहा है और ऐसा लगता है कि 6500 का जो एक स्तर है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके ऊपर अगर प्राइजेस ट्रेड होने लगें तो हमें 6800 के स्तर भी देखने मिलेंगे। जो हमने करीबन दो महीने पहले लेवल्स देखे थे वो दोबारा एक बार मार्केट में देखने मिल सकते हैं। तो फ़िलहाल तेज़ी के रुझान के साथ प्राइजेस ट्रेड करने की उम्मीद है। 6500 के ऊपर डेली क्लोजिंग अगर आ जाती है तो उसके बाद हमें करीबन तीन से चार फीसदी की और तेज़ी कैस्टर सीड में दिखाई दे सकती है। वहीं soyabean में हमने एक दायरे का कारोबार होते हुए देखा है, लेकिन ये जो दायरा है ये जनरली एक पॉजिटिव बायस के साथ ट्रेड कर रही हैं प्राइजेस। छः हज़ार दो सौ से छः हज़ार पाँच सौ के बीच में फ़िलहाल काफ़ी समय से हम देख रहे हैं। छः हज़ार चार सौ के करीब क्लोजिंग आई है और ऐसा लगता है कि इमीडिएट तौर पर यानी अगर एक महीने का आउटलुक लें तो छः हज़ार नौ सौ तक का जो एक टारगेट हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और उस टारगेट की तरफ प्राइजेस अग्रसर हो सकती हैं। वहीं पर अगर हम ग्वार कॉम्प्लेक्स की बात करें तो दायरे का कारोबार देखा गया, 12,200 के करीब ग्वार गम के हाइज बने, लेकिन 12,000 के नीचे की क्लोजिंग आई और ऐसा लगता है कि दोबारा प्राइसेस जो हैं करेक्ट कर सकती हैं 11,500 से 11,600 तक। तो फ़िलहाल आने वाले हफ्ते में एक लोअर रेंज में प्राइसेस ट्रेड करें ये पॉसिबल है, यानी बारह एक सौ से लेकर 11,500 के बीच। और फ़िलहाल सेलिंग ऑन राइस की रणनीति अपनाई जा सकती है जब तक 12,200 के ऊपर सस्टेनेबल ट्रेड होता हुआ नहीं दिखता, यानी डेली क्लोज नहीं आता तब तक। वहीं पर ग्वार सीड में भी ऐसा लगता है कि एक करेक्शन ज़रूरी है। 6600 के ऊपर फ़िलहाल प्राइसेस नहीं जा पा रही हैं और ऐसा लगता है कि 6200, 6150 तक आने वाले कुछ सेशंस में एक करेक्शन ग्वार सीड में देखने मिल सकती है। आ, मसाला कॉम्प्लेक्स की अगर बात करें तो आ, हल्दी और धनिया दोनों ही 10,100, 10,200 के करीब ट्रेड कर रहे हैं और दोनों में ही ऐसा लगता है कि एक करेक्शन ज़रूरी है। आ, हमने देखा है कि आ, पिछले महीने 11,000 तक के भी लेवल हमने आ, हल्दी में देखे थे और उसके बाद एक करेक्शन जारी है और ये करेक्शन हो सकता है कि प्राइजेस को 9800 तक लेके जाए आने वाले दो हफ्तों में। वहीं पर धनिया में भी अगर हम देखें तो 200 से 250 रुपये की करेक्शन यानी 10,000 के नीचे के स्तर आने वाले कुछ सेशंस में हमें देखने मिल सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। जीरे में हमने काफ़ी बढ़िया तेज़ी देखी और 20,000 तक के स्तर भी छू पाया, लेकिन जो क्लोजिंग आई हफ्ते की वो 19,300 से 400 के बीच देखने मिली है। फ़िलहाल जो करेक्शन है आने वाले हफ्ते में जारी रहेगी और ऐसा लगता है कि हम 19,000 या उससे थोड़े नीचे यानी 18,900 तक के लेवल देख पाएंगे। तो सेल ऑन रैलीज की रणनीति अपनाई जा सकती है। इमीडिएट तौर पर 19,600 का एक रेजिस्टेंस है, वहाँ पर प्राइजेस मिले तो बिकवाली की जा सकती है 18,900 के स्तर के लिए। वहीं पर अगर हम कॉटन सीड oil केक की या बिनौला खल की बात करें तो 3,350 से लगातार एक करेक्शन देखने मिली है और 3,100 के स्तर भी देखे गए थे, लेकिन जो क्लोजिंग है वो 3,200 के करीब आई है। आ, और ऐसा लगता है कि टेम्परली एक इमीडिएट सपोर्ट 3,100 का मार्केट को मिला है और ये सपोर्ट जब तक बाज़ार होल्ड कर पा रहा है तब तक दोबारा हमें अगले हफ्ते में तेज़ी देखने मिल सकती है। इमीडिएट तौर पर 3,300 और उसके ऊपर लगभग 3,420 का एक स्तर देखने मिलेगा। इसलिए बाइंग ऑन डिप्स किया जा सकता है जब तक रिसेंट लो 3,100 से 3,080 का प्राइजेस होल्ड कर रही हैं। पोजिशनल बेसिस पे अब भी मेरा मानना है कि 3,550 का एक स्तर पेंडिंग है जो आने वाले कुछ समय में हमें देखने मिलेगा। वहीं पर एम सिक्स कॉटन में हमने सैंतीस हज़ार पाँच सौ के लक्ष्य को पूरा होने के बाद एक बड़ी करेक्शन आते हुए देखी, जहां पर 35,700 तक के स्तर भी देखने मिले। हालांकि जो हफ्ते का क्लोज था वो शॉर्ट कवरिंग के साथ 36,300 के ऊपर क्लोज देने में कामयाब हुआ। ये जो शॉर्ट कवरिंग है फ़िलहाल कुछ और समय चलेगी। ऐसा लगता है कि शुरुआती दिनों में इस हफ्ते के छत्तीस हज़ार आठ सौ से छत्तीस नौ सौ तक के स्तर भी देखने मिलेंगे। इसलिए फ़िलहाल इमीडिएट तौर पर बाइंग कर सकते हैं, लेकिन सैंतीस हज़ार के जो लेवल हैं वो पार होना थोड़ा डिफ़िकल्ट लग रहा है और ऊपर ऊपरी स्तरों पे ज़्यादा प्राइजेस नहीं टिक पाएंगी, ऐसा मेरा मानना है। तो ओवरऑल अगर इस रैली का प्रॉफिट बुक करने में फ़ायदा उठाया जा सके, यानी जिन्होंने पहले ही बाय किया है और अभी तक प्रॉफिट बुक नहीं किया है तो उसका यूटिलाइज़ कर सकते हैं। अगर सैंतीस हज़ार के करीब price मिले तो जो बाइंग में से एक बार एग्जिट हुआ जा सकता है, क्योंकि आने वाले कुछ सेशंस में या कुछ हफ्तों में करेक्शन की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर agri कमोडिटीज़ हैं उनमें क्या रुख देखने मिलेगा। धन्यवाद।
आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।